दोस्तों, भाटिया कम्युनिकेशन का स्टॉक लगातार क्यों बढ़ रहा है उसके बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे और जानेंगे कि आपको भाटिया कम्युनिकेशन के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, यहाँ पर दो रीजन है जिसकी वजह से हमें भाटिया कम्युनिकेशन का स्टॉक में बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। तो जिसके अंदर अगर हम पहले रीजन की अगर हम बात करेंगे तो अभी रिसेंटली एक इलेक्ट्रॉनिक मार्ट करके एक कंपनी का आईपीओ आया है, जिसकी अगर आप देखोगे काफी ज्यादा डिमांड उस आईपीओ की रही है। अगर हम टोटल सब्सक्रिप्शन की अगर हम बात करेंगे तो अराउंड 80 टाइम्स वो हमें आईपीओ सब्सक्राइब होता हुआ नजर आया था। तो देखिए, कभी भी अगर कोई कॉम्पिटिटिव कंपनी अगर लिस्ट होती हुई नजर आती है और उसकी डिमांड काफी ज्यादा होती है तो वहां पर उसका कोई कॉम्पिटिटर अगर लिस्टेड होता है तो उसकी डिमांड काफी ज्यादा बढ़ जाती है। लोगों को लगता है कि इसके भी फंडामेंटल्स वगैरह काफी अच्छे होंगे, तो उसकी वजह से वहां पे हमें एक अच्छी खासी रैली वहां पे देखने को मिलती है। उसके अलावा अगर हम सेकंड रीजन की अगर हम बात करेंगे तो अभी अगर आप देखोगे अभी एक तरीके से जो फेस्टिवल सीजन हमें नजर आ रहा है, अभी नवरात्रि खत्म हुई है, उसके बाद में हमें अभी दिवाली भी अभी आने वाली है, उसके बाद में अगर आप देखोगे न्यू ईयर भी आने वाला है। तो अगर हम ये इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स की अगर हम बात करेंगे तो इनकी जो सबसे ज़्यादा सेल्स अगर आप देखोगे, यानी कि पूरे ट्वेल्व मंथ के अंदर अगर इनकी सबसे ज़्यादा सेल्स अगर कभी होती है तो अक्टूबर से लेके जो एक तरीके से दिसंबर वाला क्वार्टर होता है तो वहीं पर उनकी सबसे ज़्यादा सेल्स हमें होती हुई नजर आती है। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो ये दो रीजन की वजह से यहाँ पे ये कंपनी का जो स्टॉक है वो हमें बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। और इसी सेम इंडस्ट्री के अंदर अगर आप देखोगे एक आदित्य विजन करके एक और कंपनी है जो कि हमें इन्हीं के कंपटीटर लिस्टेड यहाँ पे हमें नजर आती है। तो देखिए, इसे मेरे ख्याल से जो इलेक्ट्रॉनिक मार्ट ये जो कंपनी अभी लिस्ट होती हुई हमें नजर आ रही है उससे भी कंपेयर नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर हम भाटिया कम्युनिकेशन के मार्केट कैप की अगर हम बात करेंगे तो लगभग सिक्स करोड़ के मार्केट कैप पे हमें ये कंपनी नजर आ रही है। और जो इलेक्ट्रॉनिक मार्ट ये जो कंपनी है तो उसकी अगर आप बात करोगे अराउंड इक्कीस सौ करोड़ के मार्केट कैप पे उस कंपनी का आईपीओ आया है। और ये ऐसी एक्सपेक्टेशन की जा रही है कि लगभग तीन हजार करोड़ के वैल्यूएशन पे वहां पे उसकी लिस्टिंग हो सकती है। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप देखोगे तो वो कंपनी का अगर हम रेवेन्यू के नंबर की अगर हम बात करेंगे चार हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा का रेवेन्यू का नंबर हमें उस कंपनी का नजर आता है और इस कंपनी का नंबर अराउंड तीन सौ करोड़ के लगभग हमें नजर आता है। यानी कि अगर आप देखोगे अगर जब वो कंपनी लिस्ट होगी, अगर पचास परसेंट के प्रीमियम में भी अगर वो कंपनी लिस्ट होती है तो वहाँ पे उसका जो प्राइस टू सेल्स रेशियो उसके हिसाब से अगर आप देखोगे तो उसके नीचे वो हमें वो कंपनी ट्रेड होती हुई नजर आएगी। लेकिन अगर हम यहाँ पे भाटिया कम्युनिकेशन की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे हार्डली तीन सौ करोड़ के लगभग का रेवेन्यू हमें कंपनी का नजर आता है और ऑलरेडी छह सौ करोड़ के मार्केट कैप पे ये कंपनी ट्रेड हो रही है। यहाँ पे प्राइस टू सेल्स रेशियो में कंपनी का अराउंड अगर आप देखोगे टू टाइम्स अभी करंटली नजर आता है। और अगर हम प्रॉफिट अगर हम पी रेशियो की अगर हम बात करेंगे तो हार्डली पांच या छह करोड़ के लगभग के नेट प्रॉफिट के नंबर्स हमें यहाँ पे कंपनी के नजर आते हैं। और अगर अगर हम एट द सेम टाइम अगर हम इलेक्ट्रॉनिक मार्ट की अगर हम बात करेंगे तो वहां पे हंड्रेड करोड़ से भी ज्यादा का प्रॉफिट है, तो अराउंड ट्वेंटी के पी रेशियो पे कंपनी का आईपीओ आ रहा है। और अगर पचास परसेंट के प्रीमियम पे अगर कंपनी लिस्ट भी होती है तो वहां पे अराउंड थर्टी के पी रेशियो पे वो कंपनी हमें नजर आएगी। और करंटली भाटिया कम्युनिकेशन कम्युनिकेशन की अगर हम बात करेंगे तो हंड्रेड की पी रेशियो पे कंपनी अभी ट्रेड हो रही है। तो डेफिनेटली देखा जाए तो सारे पैरामीटर्स की अगर हम बात करेंगे तो वहाँ पे हमें एक तरीके से जो इलेक्ट्रॉनिक मार्ट है वो हमें वहाँ पे अच्छा नजर आता है। और अभी अगर आप देखोगे लगभग 500 करोड़ की फंडिंग भी उन्हें आईपीओ के थ्रू अभी मिलेगी, तो वहाँ पे उनकी जो वर्किंग कैपिटल की प्रॉब्लम है आने वाले दो से तीन साल की, तो उनकी डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगी। और यहाँ पर भाटिया कम्युनिकेशन के पास में फंडिंग नहीं रहेगी, वहाँ पे डेफिनेटली इन अ वे अगर आप देखोगे जो रिटेल को अगर आप स्टोर को अगर आपको चलाना है तो वर्किंग कैपिटल का मैनेजमेंट अगर आपको अच्छे से नहीं आता है तो वहाँ पे चीजें बिगड़ सकती है। तो मेरे ख्याल से तो देखा जाए अभी एक बार के लिए वो कंपनी के हिसाब से आपने यहाँ पे इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए। अगर आपको लगता ही है कि अगर आपको ये इलेक्ट्रॉनिक रिटेल के अंदर अगर आपको इन्वेस्ट करना है तो मेरे ख्याल से जब इलेक्ट्रॉनिक मार्ट अगर चालीस पचास परसेंट के प्रीमियम पे अगर वो कंपनी लिस्ट होती है, या फिर अगर जो मार्केट में भी वॉलेटिलिटी चल रही है वहाँ पे ट्वेंटी थर्टी परसेंट के प्रीमियम के लगभग अगर लिस्टिंग होती है तो मेरे ख्याल से वहाँ पर आपने एलोकेशन लेना चाहिए। इससे अच्छा है कि ये जो रिटेल कंपनी है यहाँ पे मेरे ख्याल से इतनी चीज़ें अच्छी नजर नहीं आती है। तो दोस्तों मैं होप करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा कि भाटिया कम्युनिकेशन का स्टॉक क्यों बढ़ रहा है या आपको, और अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है आप कमेंट कीजिए, मैं जरूर आपके कमेंट पर रिप्लाई करूंगा। ओके दोस्तों, thank you, have a nice day.